सब्सक्राइब सब्सक्राइब उनका स्वागत करते हैं वेलकम डॉक्टर संदीब आपका हमारे संजीवनी के मंच पर बहुत-बहुत स्वागत है नमस्त डॉक्टर, मैं आपसे ये चानना चाहूंगी कि कई बार हमें ऐसा होता है कि हमारे पेट में दर्ध चुरू होता है हम डॉक्टर के पास जाते हैं और हमें पता चलता है कि हमें बहुत-बड़ी पत्री हुई है तो क्या ये संबव है कि हमें बिना दर्ध हुए भी इतनी बड़ी पत्री हो सकती है हाँ ये संबव है क्योंकि जैसे दिल की धड़कन रहती है वैसे किड्नी की कोई धड़कन नहीं रहती है और जो पत्री है वो पहले किड्नी के मास में रहती है गुड़दे के मास में रहती है और अगर वह मास में फसी हुई है उपर गुर्दे के मास में तो बड़ी हो सकती है 3 cm, 4 cm, 6 cm, ऐसे भी बड़ी पत्री रहती है क्योंकि वह हिलती नहीं है इसलिए वह दर्द नहीं देती है तो यह संभव है कि आपको पहली बार दरदवा और उसमें छोटी नहीं बलकि बड़ी पत्री आपको मिले यह संभवना हो सकती है अगर आपको किंडी की पत्री की वज़े से कोई infection हो जाए यूरीन में बैक्टिरिय जादा आ जाए और इंफेक्शन हो जाए तो फिर उसकी वज़े से भी आपको पेट में दरद और इंफेक्शन का दरद हो सकता है जी डक्टर डक्टर ये जो पत्री हो जाती है उसके लिए आप कौन-कौन से इलाज सजिस्ट करते हैं तो सबसे पहले तो इंडिया और पाकिस्तान और गिफ्टेड विट स्टोन बाई गॉड तो हम हैं पूरे दुनिया का स्टोन बेल्ट यानि सबसे जादा पत्री गुड़दे में हमारे इंडिया और पाकिस्तान के लोगों को है मर्द और दोनों को तो इसकी वज़े से कहते है कि genetically हम subcontinent इंडिया के भारतिय वासी होनी की वज़े से वो हमको ज़ादा है इसका कोई proof नहीं मिला अभी तक कि कोई खाने की वज़े से है या इधर की पानी की वज़े से है यह सब अभी भी research और जाच का चल रहा है लेकिन जो पत्री होती है उसके कारण कम पानी पीना और शार ज़्यादा होना पानी में hard water यह एक कहा जाता है तो सबसे पहले जब आपको पता चल जाए कि आपको गुर्दे की पत्री है यह पित की थैली का पत्री नहीं है मैं गुर्दे की पत्री की बात कर दो उसमें सबसे पहले हमें पानी सबसे ज़्यादा पीना है चार लिटर पांच लिटर दिन का पीना है कि जिसके हिसाब से जो crystal है छोटे-छोटे पत्री अंदर है वो बाहर निकल जाए और नहीं-नहीं पत्री बनना कम हो जाए अगर आपकी पत्री दो मिलिमीटर चार मिलिमीटर यानि आधे सेंटीमीटर से कम हो तो उसके लिए हम उनको पत्री को डिजॉल करने वाली crystal को डिजॉल करने वाली दवाईया देते हैं जिसमें citrit नाम का chemical होता है यानि किशार होता है नमक की तरह दवाई नहीं कहेंगे उ अलग अलग प्रकार की तरीकों से ठीक करा सकते हैं इसका पाउडर बन करके वो पिसाफ की जगे से बाहर निकल जाता है अगर वो चोकप कर रहा है और उसके वजह से पिसाफ उपर फस कर किड़नी एक गुबारे की तरह फूल कर पत्ली हो रही है यानि किड़नी के उपर त तो इसके हिसाब से जो सूजन है अंदर का पिसाब की युरेटर में वह कम हो जाते हैं और फिर तीन हफ्ते के बाद में वह डीजे स्टेंड निकाला जाते हैं जी डॉप्टर अगर हमें पत्री हो गई है हमने इलाज भी कर वाली और वह पत्रे निकल भी गई लेकिन क्या यह संभव है कि उसी जगह पे वापस पत्री हो सकती है जैसे मैंने आपको कहा कि we are the stone belt of the world हमें भगवान ने gift दिया है भारत वर्स में stone का तो अगर एक बार पत्री हो जाए तो उसको recurrent stone former कहते है कि बार बार पत्री होना संभव है इसके वज़े से उसको कम मात्रा में हो जाए इसके लिए हम पानी जादा पीना उपवास नहीं करना और अगर वह पत्री का जाच हुआ है और पता है कि यूरिक ऐसीड का पत्री है तो उसका दवा अलग है कैल्चियम की पत्री है तो फिर उसका दवा अलग है इसे मामूली दवाईयां उसकी है वो सब चालो रखना है और सबसे महत्वा पूर्ण चीज कि हर साल में आप जन्वरी में सोनोग्राफी कीजिए कि अंदर से कोई साइलेंट स्टोन नहीं है और अगर वो साइलेंट स्टोन जो छोटा है तो उसकी दवाया और बढ़ा सकते अगर बढ़ा है तो वापसे लेजर या डीजेस्टेंड व सबसे प्रमुक कारण है किड्नी के ऊपर प्रेशर करने के गृडदा खाराब करने के तो वह वाले आपको पता चलेंगे तो वह आप उसको कंट्रोल करेंगे अगर आपका creatin थोड़ा जादा है आपका calcium, phosphorus, uric acid में कोई तकलीफ है blood के report में तो उसको आप ठीक करेंगे तो इसके हिसाब से हमें पता चलता है कि हम kidney के मदद करने वाली दावाया कितनी और बढ़ा सकते हैं इसके वज़े से हम जो kidney के मरीज नहीं है उनको साल में एक बार और जो kidney के मरीज अल्रेडी हैं जिनका creatin बढ़ गया उनको तीन महिने में एक बार सारे जाच यहने खून के जाच और पिसाप का जाच करने को कहते हैं और साल में एक बार सोनोग्राफिक करने को कहते हैं जी डॉक्टर जैसे कि मैंने सुना है कि kidney के जो भी इलाज होते है उसमें हीमोगलोबिन और आयन का इंजेक्शन दिया जाता है तो इंदू इंजेक्शन का इस treatment में क्या रोल होता है जब भी हमारे गुड़दे kidney है वो signal देते हैं bone marrow को उसके बाद में हीमोगलोबिन तयार होता है वो signal का नाम है erythropoietin तो erythropoietin जब हमारी kidney कम जोर होती है जब भी हमोगलोबिन दस से नीचे जाए ऐसे patient में मरीज में हम सबसे पहले आयन यहने लोहे का injection देते हैं कि जिससे जो एक capacity है खून तयार करने की वो सबसे पहले बरकर आ रहे है और उसके बाद में erythropoietin इस पे काम करें जी डॉक्टर अगर किसी मरीज को diabetes है और blood pressure भी ह और साथ-साथ उसे kidney की समस्या भी ही तो क्या इस मामले में उसकी kidney की समस्या ठीक हो सकती है जो भी उमर वाले बुजूर्ग patient है चालिस उमर के उपर उनको diabetes है और blood pressure है तो सबसे पहले जब kidney के उपर तकलीफ होती है तो urine में protein जाता है और उसके बाद में उनका खून में creatinine की मातरा बढ़ने को शुरू होती है तो ऐसे मरीजों में हम सबसे पहले उनका diabetes और blood pressure control करते हैं और बाकी जो खून के poison है जैसे calcium, phosphorus, uric acid, potassium ये सबको हम थोड़ा diet से control करते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि हम पूरा खाना बंद कर दे सिफ उसकी मातरा में हम adjustment करते हैं कोई भी खाना बंद करने की जरूरत नहीं मासा हार भी बंद करने की जरूरत नहीं होती है ये एक misconception है कि अगर क्रेटिन बढ़ गया तो आपको शाकाहरी, pure veg बनना है वैसा कोई चीज नहीं है आप कम मातरा में non-vegetarian food खा सकते हैं अगर आप खुद से पहले से ही vegetarian है तो उसमें भी ह अगर में हमारे दर्शकों को थोड़ा विस्तार में विताइए सिस्ट यहने एक पानी से बरा हुआ गोला जो छोटा हो सकता है आधा सेंटीमीटर जैसे अंगूर होता है तो यह अपने शरेर में अलग-अलग जगह पे हो सकता है ओवरीज में हो सकता है उसको PCOD कहते हैं कि किड्नी में सिस्ट है वो यूजूली पानी से बरे वे या यूरिन से बरे वे गोते होते हैं तो यह डिजेनरेटीव डिजीज कहते है या उमर के हिसाब से हो सकते है उसको सिंपल सिस्ट कहते है और अगर वो कॉम्प्लिकेटेड सिस्ट है कि उसमें अंदर विभाजन है औ फिर urine infection first हो सकता है और बहुत ही rare reason में वो cancer हो सकता है तो जब भी हम कोई cyst kidney में देखते हैं तो उसको हम नजर अंदाज तो नहीं करते लेकिन एक बार हम CT scan करके देखते हैं अगर वो simple cyst है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा treatment कुछ है नहीं वो developmental degenerative disease है उसके लिए कुछ किया नहीं जा सकता है वो सिब एक simple चीज है उसके लिए कुछ नहीं करते हैं लेकिन अगर उसमें हमें लगे कि infection है या cancer है तो उसका तो वो कभी तकलीफ देता नहीं है कोई दूसरे कारण वश अगर आप sonography करें तो फिर आपको CT scan करें तो आपको शायद पता चले कि kidney के अंडर cyst है तो इसमें usually कोई तकलीफ वाला का बात नहीं रहता है लेकिन एक बीमारी है जो ADPKD कहते है adult onset polycystic kidney disease तो इसमें हमारी kidney के cyst बढ़ते जाते है और बहुत सारे cyst होकर kidney खोकला हो जाता है यह एक genetic disease है आज तक उतके कारण हमें कोई दवाई मिली नहीं है उसको help करने माली थोड़ी दवाईया है लेकिन curative आज तक कुछ भी मिली नहीं है तो ADPKD का cyst अगर रहेंगे बह पड़ता है यहने उनके सगे भाई-बैन और माबाप और बच्चे इनका भी sonography किया जाता है कि बिना अंजान में उनका कोई अंदर से cyst है कि लेकिन आज तक कोई दवाई नहीं है लेकिन आज तक कोई दवाई नहीं हो जाता है तो क्या यह urine infection kidney से related है और किन वजाओ से यह urine infection होता है जो urine infection नहीं संक्रमन करते हैं वो हमारे शरीर में bacteria से होता है वाईरस से होता है और कम मातरा में कभी-कभी tuberculosis TB से होता है और बहुत ही कम मातरा में fungus से हो सकता है तो इसमें हम देखते हैं कि सबसे पहले पिसाब में जलन होता है पिसाब रुक रुक कर आता है क्योंकि सबसे सिंपल सेंपल बेजा जाता है और में अगर फंगल बैक्टिरिया दिख रहे था ही एज And औरुसे ।slिश को इसके में उसके साथ में अगर эт। युरिविर इंफेक्शन होjàता है इसमें हम diabetes है, HIV positive है, seropositive है या फिर वो कोई दवाई पर है जिसके वज़े से शरीर की immunity कम है जैसे कोई आस्त्मा के लिए steroid पर है, kidney disease के लिए खुद steroid पर है transplantation steroid पर रहते हैं, immunosuppressive drugs पर रहते हैं इसके वज़े से उनके शरीर में immunity कम है तो फिर बैक्टिरिया का fighting power कम होकर हमें infection हो जाता है इसमें और एक जांज की जाती है, पुरुष में पौरुष ग्रन्ती प्रोस्टेट की पौरुष ग्रन्ती फूल जाती है उमर के बार में और उसके पीछे urine चोक अप हो जाती है तो इसमें sonography में pre-ward, post-ward residue और prostate का size देखा जाता है और फिर इसके हिसाब से अगर prostate का कुछ treatment करना है तो वो किया जाता है अगर कोई married person है तो फिर उनका जो partner है उनमें अगर urine infection है तो फिर वो partner से उनको urine infection में सकता है तो फिर ऐसे व्यक्ति में हम उनके partner का भी urine routine culture और sonography करने कहते हैं जिसमें pre-ward और post-ward residue भी किया जाता है जी रोक्टर बहुत ही अच्छी जानकारी दे रहे हैं आप हम आपसे ऐसी सवाल पूछेंगे आपसे ऐसी जानकारी चाहेंगे लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बार दोस्तों किड्नी के बारे में किड्नी की समस्याओं के बारे में ये चर्चा ऐसी ही जारी रहेगी लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बार